इस वीडियो में आप देखिए खबरों को शेयर करने का एक नया तरीका, यानी कि वेब स्टोरीज। यहाँ आपने देखा फुल पेज पर आपको एक इमेज और एक छोटा सा टेक्स्ट, एनिमेशन के साथ दूसरी इमेज, दूसरा टेक्स्ट, तीसरी इमेज, और ये वन बाय वन हम बहुत आराम से इनको पढ़ते हैं, बहुत आराम से हमको समझ भी आती है। ये किसी से भी संबंधित हो सकता है, कोई क्रिकेट से संबंधित, गेम से संबंधित, मनोरंजन, किसी भी कैटेगरी की ये खबर एक इमेज है, टेक्स्ट है, हल्का सा एनिमेशन, और एनिमेशन के साथ कभी-कभी वीडियोस हैं या इमेजेस हैं, और ये हमारे सामने दिख गए। हमने उनमें बीच-बीच में एक ऐड भी आ गया। ऐड के बाद जैसे ही पूरा ख़त्म होता है एक नेक्स्ट स्लाइड आ जाती है। नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो फिर स्टार्ट हो गया। यहाँ पर कहने का मीन्स हुआ कि खबरों को शेयर करने का एक ऐसा तरीका, एक्चुअली हो क्या रहा है कि जो हम यूज़र किसी खबर को अगर हमने शेयर किया और अगर वो खबर थोड़ा सा बड़ा है, पढ़ने में थोड़ा सा हमें कठिन लग सकता है। क्यों? क्योंकि इतना ज़्यादा मैटर हम शायद पढ़ना उतना नहीं पसंद कर पा रहे हैं, बजाय उसके कि एक छोटा सा टाइटल, इमेज, वो एक अच्छा अट्रैक्शन यहाँ दे रहा है। इसको हमने कहा वेब स्टोरीज़। तो वेब स्टोरीज वाला फंक्शन अगर आप अपनी खुद की वेबसाइट में लगाते हैं तो एक अच्छा ट्रैफिक आपको मिल सकता है। फॉर एग्जांपल, अब हम आपको एक डेमो दूसरा दिखाते हैं। ये देखें एक वेबसाइट, इसमें आपके सामने कुछ कैटेगरीज हैं और कुछ वेब स्टोरीज़ के डिज़ाइन। आपने किसी भी एक वेब स्टोरीज़ पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आपके सामने इमेज, थोड़ा सा लोगो यहाँ दिखा, आपके सामने एक एनिमेशन के साथ दूसरी इमेज, तीसरी इमेज, और ये फाइनली एक बीच में ऐड आ गया, और ऐड के बाद उस ही इमेज का एक फाइनल एक और इमेज, और यहाँ पर अगली खबर, यहाँ पर नेक्स्ट स्टार्ट हो गया। इसमें स्लाइड कम है तो जैसे ही स्लाइड कम हुआ तो फिर ऐड आ गया, उसके बाद एक और इमेज और फाइनली अगली खबर। यहाँ पर थोड़ा सा एंटरटेनमेंट भी हो रहा है, आसानी से यूजर पढ़ पा रहा है और खबर अपनी पहुँच रही है। इन टोटल हम आपको यहाँ समझाना चाहेंगे कि अगर आप अपनी खुद की वेबसाइट में कुछ इस तरह का फंक्शन वेब स्टोरीज लगाना चाहते हैं तो वो कैसे लगा सकते हैं, उसका पूरा सिस्टम हमने यहाँ पर पहले आपको एक डेमो दिखाया। इसमें आपको बहुत आसानी से ये समझ आया कि कैसे यहाँ डिज़ाइन बने हुए हैं, ये देखें आप। और इन सब डिज़ाइन के बाद आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। शेयर करने के बाद अब आप चाहते हैं कि इस तरह का हमारा खुद का बने, तो हम यहाँ पर आपको समझाएंगे इसका एडमिन पैनल। एडमिन पैनल कैसे, जैसे आपने सबसे पहले एडमिन पैनल लॉगिन किया, कैसे आप इसको अपलोड करेंगे। आपने एक स्टोरी ऐड किया या पहले एक बनी हुई स्टोरी को हम यहाँ पर आपको समझा देते हैं।
ये एडमिन पैनल हमने लॉगिन किया और लॉगिन करने के बाद ये कुछ एक स्लाइड बनी है, इसमें पहले से कुछ डिज़ाइन है। यहाँ पर आपको एडिट करके सबसे पहले तो आपको इमेज सेलेक्ट करना है अपना गैलरी से, जो भी आपके पास एक खबर का इमेज है। मान लीजिए आपने ये खबर की एक इमेज सेलेक्ट की। इमेज के बाद आप इसमें कौन सा इफ़ेक्ट देना चाहते हैं, आप बैक साइड में आपको दिखेगा हल्का सा जूम आउट हुआ या जूम इन हुआ। जूम इन के बाद अगर आप इसको थोड़ा सा लेफ्ट राइट मूव करना चाहते हैं, ये आप बैक साइड में देख पा रहे होंगे ट्रांसपेरेंसी में, तो इस तरह से अगर आपको लगता है कि इमेज हमारी कट रही है, यहाँ पर सेकंड नंबर पर हमारे पास मैटर आया टाइटल का इफेक्ट, यानी कि नीचे आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंसी में ये डिज़ाइन आपका एक स्टाइल आ जाएगा यहाँ पर। इसके बाद फॉन्ट का साइज, और फॉन्ट साइज के बाद आप यहाँ देना चाहते हैं लाइन का कलर जो नीचे की साइड, तो यहाँ पर आपने लाइन कलर लिया और फाइनली इसको अपडेट कर दिया। तो इस तरह से आपको अपनी स्लाइड यहाँ सेट करना है और ये स्लाइड आपको जितनी भी आप बनाना चाहें आप इसमें बना सकते हैं। और जब आप ऐड लगाना चाहें या इसमें कितनी कैटेगरी हम यूज करना चाहते हैं, category in the sense business के लिए, ऑटो के लिए, टेक्नोलॉजी के लिए, तो इस तरह का आपका पूरा एक वेबसाइट जिसका डेमो हम यहाँ आपको दिखाते हैं, ये इस तरह से आपका डिज़ाइन बन जाएगा। इसमें कुछ कैटेगरीज होंगी, कैटेगरी के बाद उसी कैटेगरी की यहाँ पर आपको जैसे न्यूज़ कैटेगरी में गए, प्लस आपने कुछ और कैटेगरी पर क्लिक किया तो जो कैटेगरी पर आप खबर देखेंगे उसका यहाँ आपने सीधा क्लिक किया, आपके सामने ये डिज़ाइन आ गया और ये आपकी अलग-अलग वेब स्टोरी। इनको पढ़ना भी आसान होता है और ट्रैफिक जल्दी लेने का एक बहुत सुंदर तरीका जो लेटेस्ट आज चल रहा है, जो कि कई वेबसाइट्स में अभी नहीं भी हैं, कई सारी नई वेबसाइट्स इसको यूज कर रही हैं और बहुत आसानी से आप यहाँ बना सकते हो। आपने देखा एडमिन पैनल में अगर आप एक नया कैटेगरी, ये कैटेगरी का ऑप्शन है, अगर आप इसमें कोई भी एक नई स्टोरी बनाते हैं तो आपको क्या करना है, टाइटल, कोई भी जो खबर है उसने आपका यहाँ पर टाइटल लिखा। उसके बाद परमालिंक ये ऑटोमेटिक बन जाता है जो उसका पाथ है। उसके बाद किस कैटेगरी में लगाना है, आपने यहाँ पर उसकी एक इमेज ले ली। फॉर एग्जांपल ये कोई भी एक इमेज हो सकती है। इमेज के बाद आपने ये पर्टिकुलर एक मेन खबर तैयार हुई यहाँ पर, यहाँ आपने जो तैयार किया ना वो मेन खबर। अब उस खबर के अंदर आप ऐड करेंगे स्लाइड, ये खबर तैयार हो गई मेन। इसके बाद आप बनाते हैं स्लाइड। तो सबसे पहले आपको दिखेगा यहाँ पर एक ब्लैंक डिज़ाइन, और ब्लैंक डिज़ाइन हो इनको फिर हमें अलग-अलग तैयार करना होता है। तो इसका पूरा प्रैक्टिकल के लिए हम एक और नया वीडियो आपको देंगे जिसमें डिटेल में हम इसको समझेंगे। फिलहाल हमने इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया है कि वेब स्टोरीज़ के फीचर को आप कैसे यहाँ बहुत आसानी से लगा सकते हैं और क्यों ये आपकी वेबसाइट को प्रमोट करने के लिए ज़रूरी है। तो इस तरह का फीचर आप अपनी वेबसाइट में लगाते हैं तो एक अच्छा बेनिफिट आपको मिल सकता है व्यूअरशिप के अकॉर्डिंग। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।